नमस्कार दोस्तों, आज हम आपको बताएँगे सलमान और ऐश्वर्या के ब्रेकअप की असली वजह। बॉलीवुड के दबंग खान यानी कि salman khan अपनी एक्टिंग के साथ साथ अपने विवादों को भी लेकर काफी सुर्खियों में रहते हैं। बॉलीवुड में सबसे ज्यादा salman khan और aishwarya rai के अफेयर ने सुर्खियां बटोरी थी। इनके प्यार के जितने चर्चे हुए थे उतने ही इनके ब्रेकअप के भी चर्चे हुए थे। पूरी बॉलीवुड नगरी इनके प्यार के बारे में बातें करती थी और कुछ लोगों ने तो इतना तक बोल दिया था कि वे बहुत ही जल्द शादी भी करने वाले थे, लेकिन ऐसा नहीं हो सका था और उनके ब्रेकअप ने सभी फैंस का दिल तोड़ दिया था। सलमान और ऐश्वर्या की प्रेम कहानी और उनके ब्रेकअप के बारे में पूरी दुनिया जानती है, लेकिन उनसे जुड़ी कुछ ऐसी बहुत सारी बातें हैं जिनके बारे में दुनिया को नहीं पता है। बॉलीवुड हो या फिर बाहर की दुनिया हो, सभी इन दोनों के प्यार की मिसाल दिया करते थे। लेकिन लोगों को तब शौक लगा जब ऐश्वर्या ने यह खुलासा किया कि उनका और सलमान का रिश्ता कभी भी नॉर्मल नहीं था। ऐश्वर्या ने कहा कि जब तक वह सलमान के साथ रही तब तक वह खौफ के साए में जीती रही थी। ऐश्वर्या ने यह भी कहा कि सलमान हमेशा उनके चरित्र को लेकर शक करते थे। ऐश्वर्या ने यह भी आरोप लगाया था कि सलमान उन्हें शराब के नशे में मारा करते थे। ऐश्वर्या ने अपने और सलमान के ब्रेकअप वाली खौफनाक रात के बारे में बताते हुए कहा कि सलमान शराब के नशे में उनके घर आए और चिल्लाते हुए उनके घर के दरवाजे को पीटने लगे थे। ऐश्वर्या ने कहा कि जब तक मैंने उन्हें जवाब नहीं दिया वो तब तक दरवाजा पीटते रहे थे जब तक उनके हाथ से खून नहीं निकला। इस खौफनाक बात के बाद ऐश्वर्या के पिता ने salman khan के खिलाफ एफआईआर दर्ज कर दी थी। ऐश्वर्या ने यहां तक बोल दिया था कि सलमान के लिए उन्होंने सब कुछ किया था, लेकिन वो हमेशा ऐश्वर्या पर गुस्सा ही करते रहते थे। salman khan के गुस्से, उनके नशे की आदत और मारपीट तो अलग जगह थी, साथ ही उनके शक की वजह भी कुछ ऐसी थी कि ऐश्वर्या ने उनसे दूर जाने में ही अपनी भलाई समझी थी। सलमान ने शराब के नशे में ऐश्वर्या को ही नहीं बल्कि कैटरीना कैफ के घर में भी जाकर तमाशा किया था। ऐश्वर्या ने अपने खुलासों में यह भी कहा कि सलमान ने उन्हें काफी सारी धमकियां भी दी थी। सलमान ने अपनी इस बात को बाद में कबूल भी किया था। सलमान के अनुसार वे ऐश्वर्या से कमिटमेंट चाहते थे, लेकिन ऐश्वर्या उन्हें कमिटमेंट नहीं दे रही थी। इन दोनों के ब्रेकअप की असली वजह यही थी। Thank you so much. Keep watching Todez for more videos.